दोस्तों एक बाद फिर से स्वागत आपका अपने प्यारे चैनल मोटर जोन पे और मैं हूँ आपका साथ ही सिंजी स्वाबी तो दोस्तों आज मैं चला रहा हूँ अल्ट रोज का यह बेस वेरियंट है इसको मैं ड्राइव कर रहा हूं वालांकि मैं काफी देर होगी मुझे करते हुए इसको मैंने दो तीन बार कर लिया है मतलब सुवह से ड्राइव करके रिवीव अगयरा करके आप मैं गाइस को हम चलाके देखते हैं कैसा हमें एकदम फील होता है तो मैं इसको पंस के साथ मोटा मोटा कंपेर करूंगा कि क्यूंकि पंस को मुझे चलाते हुए का और यह पंज के साथ सब्सक्राइब करना इसलिए बनता है क्यूंकि सिरफ और शिरफ यह जो पंज के शाथ सेम इंजन इसकाथ है जो तो 86 bhp की पावर देता है और 130 नम का जो है टोक जनेट करता है दोनों के अंदर जो नेचुर्विली एस्प्रेटर इंजन है दोनों के अंदर सेम ही है तो दोनों इसलिए बनता है सिरॉप और सिरॉप फरक है तो एक मतलब सेगमेंट का कहलो आपकी वह एक मिड साइज अस्य इस प्रिबियम हेच टाइप में गाड़ी है तो सबसे पहले हमारा आता है क्योशन इंजन के उपर यह फिर हम मानके चलेंगी पिक अप क्या सीन है तो सबसे पहले मैं अगर पिक अपकी बात करूं तो पिक अपके अंदर मुझे कहीं न कहीं ऐसा फील होता है कि पंच है वह करती है अल ंगें मुझे लगता है और उस पर फष्ट गेर में जाते हैं और उसके बार घ्य चलने लगता है तो stayed परफेक्ट उसके बाद में यह ज्यादा अच्छे से परफॉर्म करती है अल्ट्रो जो है मतलब वह इसका जो ड्राइविंग ड्राइनमिक्स जो इस टैफ से है कि हाइवे पेक दम जो होगा को काटते हुए चलती है तो इसमें इतना ज्यादा फील नहीं होता है कि ज्यादा करें दो और आराए गाडी को ऐसे करके जो मुझे अभी तक लगा उसके बाद में अगर मैं नेक्स्ट इसके बाद करो स्टेरिंग की तो स्टेरिंग फीड़ेक्ट जो है मुझे करें के अल्ट्रो ज्यादा अच्छा लगा पंच के मुकाबले इसका जो रिस्पॉंस से काफी चीजों के अंदर जो है यह अच्छा लगता है अलांकि दोनों का स्टेरिंग जो है लाइट है यह जैसे आई वे पर स्पीड तेज करते हैं तो यह देखिए अभी यह थोड़ा सा स्टिप हो गया मतलब ऐसे टाइट हो जाता है और उसका भी टाइट हो जाता है इसका फीडवेक मुझे ज्यादा अच्छा लगा उसके बाद में नेक्स्ट अगर बात प्रोस के अंदर जैसे वाइब्रेसन वगएरा का जो टाटा की गाड़ियों में आता है उसके अंदर जो है पंस कही नहीं बाजी माज आती है अपनी पंस के अंदर थोड़ी कम नोइस वग पंस मुझे ज्यादा कम बड़ी लगती है इसके अंदर जो नोइस केंसिलेशन बगएरा के अंदर काफी अच्छा है बाकी पिक अब बगएरा के अंदर ज्यादा अच्छी है उसके लावा ऐसे अर्गनोमिक बात करूं तो मैं जैसे कोई भी चीज को यूज करना है और करन अपने आप में वेस्ट है और यह वाली जो है अपनी अल्टोज है यह अगर हाइवेर ड्राइविंग की बात करूं तो यह ज्यादा चिपक के चलती है मुझे इसा लग रहे है पंच है थोड़े सा अब उसके अदर बोडी रोल फील होता है इसके मगावले और ब्रेकिंग पंच के अंदर बगएर कुछ भी वीजिवल नहीं होता है इसके अंदर जादा आता है पंच के मुझे ऐसा लग रहे है सब का अलग लग ओपीनियन हो सकते है बट यह मेरा ओपीनियन है जो मैं अभी बता रहा हूं आपको और अभी वी जैसे मैं गाड़ी को 110 तो नहीं हू इसका एक तो चिपक के चल लिए गाड़ी थोड़ी रोल सा फील करवाती है इसके अलावा बाकी सारी सीजन ठीक है कमफर्ट के अंदर मुझे यह अल्ट्रो ज्यादा कमफर्ट लगी पीछे की सीट भी और आगे की सीट भी अलांकि मैं यह नहीं बोलना की पंच कमफर्टे के मुकाबले और बाकी यह सीटी वगेरा के लिए यूज के लिए यह वाली ज्यादा अच्छी है अगर आपका कहीं पर खेत वगेरा में या फिर ग्राउंड क्लेंस का दिक्कत नहीं है कोई ऑफ रोड मतलब ख्राब रस्तों पे नहीं चलना तो पंच मुझे ज्यादा बै अश्काइब यह नग्यादा ख्राइब करेंगी पर डिया जलतिक्ति यह विए अगर में बात करना तो रुट वच्छा निकलती है उसकी जो है मेरेच जनली में 15 जो चोडा-15 सीटी में और हाईवे पर बीश कर जो है एवारेज जाता है और इसले अबरेज और जैना हार द पर बता जिए क्योंकि मेरी पंच काफी चलाई हुए अभी ज्यादा नहीं चलाई वी और यह मैनुवल है नेचरल एस्पिरेटर है इसका ओटोमेटिक या फिर जैसे डर्बो वाला है वह भी मैने अल्टोज का नहीं चलाई है पंच का मैने मैनुवल और ऑटोमेटिक दोनों अनव है ट्रव जैसे देटर सर१ नेगा है करने में चलाई को रिखे धर धर राम नीकासी एल यह ऊपर अदिक क्यों इसके अंदर सब क्रिभाट समेट यह तो एक चोटा सा वीडिओ कम्पेर यह आपको यह वीडियू कैसा लगा मुझे कमेंट करके जुरूर बताना दोस्